जो स्वागत है आपका मीनुगर्ग की ओनलाइन हिंदी की कक्षा में आज आप इसमें जो पढ़ाई विशे बढ़ेंगे वो है काल जिसको अंग्रेजी में टैंस भी कहते हैं काल हम उसे कहते हैं जिससे हमें क्रिया के समय का पता चलता है कि क्रिया किस समय हुई है इसकी परिवाशा देखते हैं क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का पता चलता है उसे काल कहते हैं जैसे ये उधारन है लाल बहादुर शास्त्री भारत के प्रधान मंत्री थे प्रणव खेल रहा है आयूश कल आगरा जाएगा तो इसमें हमें समय का पता चल रहा है कि वो प्रधान मंत्री थे यानिकि भूत काल में थे प्रणव खेल रहा है यानिकि वरतमान काल में खेल रहा है और आयूशकल आगरा जाएगा यानि के भविश्यत काल में जाएगा तो इनकी क्रियाओं से हमें क्रिया के समय का पता चल रहा है तो ये काल के अंतरगत होता है आगे देखते हैं काल के भेड काल के तीन भेड होते हैं नमबर एक वरतमान काल, नमबर दो भूत काल, नमबर तीन बविश्यत काल, वरतमान काल, क्रिया के जिस रूप से उसके वरतमान में होने का पता चलता है, उसे वरतमान काल कहते हैं, यहनि के कारिय उस समय हो रहा है, जैसे प्रणव गाना गा रहा है, अंशू स्वेटर बुन रही है प्रकाश केन खेल रहा है श्रया पुस्तक पढ़ रही है तो इन वाक्यों से हमें क्रिया के पता लग रहा है कि वर्तमानकाल में कारिया चल रहा है वर्तमानकाल के भेद अब वर्तमानकाल को भी तीन भागों में बाटा गया है सामान्य वर्तमानकाल अपून वर्तमान और संदिग्द वर्तमानकाल आप एके करके इसके बारे में पढ़ेंगे सामान्य वर्तमानकाल जो क्रिया वर्तमान में सामान्य रूप से होती है उसे सामान्य वर्तमानकाल कहते हैं जैसे पंकच गाना गाता है मैं विद्याले जाता हूं वह वहां जाता है गाये दूद देत तो इन वाक्यों में जो क्रिया है वो सामान्य रूप से हो रही है तो इसलिए यह सामान्य वर्तमानकाल कहलाएगा अपूर्ण वर्तमानकाल जो क्रिया वर्तमान में हो रही होती है यानि क्रिया संपन नहीं हुई होती उसे अपूर्ण वर्तमानकाल कहते हैं जैसे कमल गाना गा रहा है मतलब वरतमान काल में गा रहा है लेकिन अभी उसका गाना समाप्त नहीं हुआ है तो यह अपूर्ण वरतमान काल की क्रियाएं होती हैं मैं विद्धिया ले जा रहा हूं नेहा मंदिर में प्रार्थना कर रही है यानिकि वो कारिय अभी चल रहा है अपूर्ण है तो इसलिए इसको अपूर्ण वर्तमानकाल की श्रिणी में रखा जाता है गा रहा है जा रहा कर रही ये वर्तमानकाल में हो रही है ये अभी पूर्ण नहीं हो रही है क्रियाएं इसलिए ये अपूर्ण वर्तमानकाल की क्रियाएं है आगे देखते हैं संदिक्द वर्तमानकाल जिस क्रिया से यह पता चले कि कारिये वर्तमान समय में हो रहा है पूर्ण होने में संदे है उसे संदिक दवर्तमानकाल कहते हैं यानि कि कारी शुरू तो हो गया है लेकिन अभी उसके पूरा होने में संदे है अभी ये नहीं पता है कि वह पूरा हुआ है कि नहीं तो उसे संदिक दवर्तमानकाल कहते हैं जैसे प्रणव नाश्ता कर रहा होगा अब वो कर रहा होगा, हमें ये नहीं पता है कि वो कर चुका है, मतलब उसने कर लिया है कि नहीं, तो ये संदिक द्वरतमान काल है, निहा पढ़ रही होगी, अंशु खाना बना रही होगी, इस प्रकार ये वाक्य संदिक दवरतमानकाल की श्रेनी में आते हैं आगे देखते हैं भूतकाल क्रिया अब हम भूतकाल के बारे में पढ़ेंगे बीते हुए समय को भूतकाल कहते हैं क्रिया के जिस रूप से कारिय के होने का पता चलता है उसे भूतकाल कहते हैं यानि के कारिय हो गया है जैसे आलोग हैदराबाद गया था अब वो गया था बूतकाल में तो ये कारिय पूरा हो चुका है युवक नेगीत गया था अंशु जाग रही थी इस प्रकार के वाक्षे बूतकाल में आते हैं भूतकाल के भेद अब भूतकाल को भी छे भागों में बाटा गया है उसको देखते हैं नंबर एक सामान्य भूतकाल नंबर तो आसन भूतकाल नंबर तीन पूर्ण भूतकाल नंबर चार अपूर्ण भूतकाल नंबर पांच संदिक्द भूतकाल नंबर छे हेतू हेतू मद अब एक एक करके इनके बारे में पढ़ेंगे सामान्य भूतकाल जब क्रिया सामान्य रूप से भूतकाल में होती है उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं सामान्य भूत में क्रिया के भूतकाल में होने का बोध होता है इसमें क्रिया कब पूर्ण हुई थी, इसका पता नहीं चलता है, जैसे नेहा गई, तुमने खाया, उसने पढ़ा, तो इसमें क्रिया का पता नहीं चल रहा है, कि क्रिया पूरी हुई है, कि नहीं, इस प्रकार ये क्रियाई सामान्य भूतकाल वाली होती है, आसन भूतकाल, जब क्रिया अभी अभी पूरी हुई हो उसे आसन भूत काल की क्रिया कहते हैं आसन का अर्थ होता है निकट आसन भूत काल की क्रिया में है हूं लगता है जैसे रमन जा चुका है करीम ने खाना खा लिया है मैं नहा रहा हूं नहा कर आया हूं तो इसमें पता चल रहा है कि क्र क्रिया अभी समाप्त हुई है इसलिए इसको आसन बूतकाल कहते हैं अब है पूर्ण बूतकाल क्रिया के जिस रूप से यह है पता चले कि कार्य बूतकाल में पूरा हो गया था उसे पूर्ण बूतकाल कहते हैं जैसे मैंने कहानी लिखी थी अर्जुन ने जैदरत को मारा था उसने पुस्तक खरीदी थी इन वाक्य को पढ़ने से पता चल रहा है कि कारिय भूतकाल में पुरा हो चुका है उसको पूर्ण भूतकाल कहते हैं ये सभी कारिय समाप्त हो चुके हैं कहानी लिखी थी मलब लिखी थी बहुत पहले लिखी थी अब नहीं लिख रहे हैं आगे देखते हैं अपूर्ण भूतकाल क्रिया के जिस रूप से यह है पता चले कि क्रिया भूतकाल में हो रही थी किन्तु अभी उसकी समाप्ति नहीं हुई है उसे अपूर्ण भूतकाल कहते हैं जैसे लड़के खेल रहे थे नीता आ रही थी परिक्षा चल रही थी इनमें रही थी रहा था रहे थी इत्यादी आते हैं वो अपुर्ण भूतकाल वाले वाक्य होते हैं संदिग्द भूतकाल, क्रिया के जिस रूप से भूतकाल का बोध हो, किन्तू क्रिया के होने में संदे हो, उसे संदिग्द भूतकाल कहते हैं, जैसे मनोज आया होगा, तुमने रामायन पढ़ी होगी, छात्र वास में छात्र सो गए होंगे, नेहने खाना खालिया होगा, इस आया होगा, अब ये पता नहीं है, कि आगया होगा मतलब, तो इससे संदिक्द होने का शंशे रहता है, आगे देखते हैं, हेतू हेतू मत भूतकाल, जिन क्रिया पदों से क्रिया के होने का संकेत मिले, किन्तू क्रिया न हो पाए, वे हेतू हेतू मत भूतकाल कहलाता है, जैस अगर नितु पढ़ती तो अवश्य पास होती यदी वह आता तो मैं जाता यदी वर्षा होती तो फसल अच्छी होती यदी माताजी होती तो खाना बना देती इसमें क्रिया पदों से क्रिया के होने का संकेत मिले किन्तु क्रिया ना हो पाए तो वह हेतू हेतू मत भूत काल हो भविश्यतकाल कहते हैं जैसे लड़के फुटबॉल खेलेंगे वह कल घर जाएगा तुम किताब पढ़ोगे तो इसमें कारिय जो है भविश्य में होने की संभाव ना है इसलिए इसको भविश्यतकाल कहते हैं इसमें अभी कारिय हो नहीं रहे लेकिन भविश्य में ऐसी संभाव ना है कि ये कारिय भविश्यतकाल के भेद भविश्यतकाल के भी दो भेद होते हैं सामन्य भविश्यतकाल संभावे भविश्यतकाल सामान्य भविश्यतकाल में क्रिया के जिस रूप से कारी के भविश्य में सामान्य रूप से होने का बोध हो उसे सामान्य भविश्यतकाल कहते हैं जैसे मोहन घर जाएगा, विद्याले बन रहेगा, तुम मेरे साथ चलोगे तो इसमें कारिय सामान्य रूप से जो है क्रिया हो रही है इसलिए इसको सामान्य भविश्यतकाल कहते हैं संभावे भविश्यतकाल में क्रिया के जिस रूप से उसके भविश्य में होने की संभावना का पता चले उसे संभावे भविश्यतकाल कहते हैं जैसे दादी शायद कल खिलोने लाए, संभावना है कि कल खिलोने लाए, शायद पड़ोसी से समझोता हो जाए, संभवते वह विध्याले आई, शायद मैं कल वहाँ जाओं, तो इन क्रियाओं को देखने से पता लग रहा है कि कारिये भविश्य में होने की संभावना है, इस सब बच्चों को समझ में आया होगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें कोई समस्या हो तो मेरे को मैसिज कर सकते हैं पूछ सकते हैं धन्यवाद